हेलो दोस्तों, मैं हूं अमरदीप सिंह, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल CGPSC KNOWLEDGE में। दोस्तों, जो आपका CGPSC PRE का एग्जाम होने वाला है 11 फरवरी को, उसके लिए आज हम कुछ एमसीक्यू करने वाले हैं। लगभग ये एमसीक्यू आपका मिक्स एमसीक्यू है, इसमें कल्चर के भी क्वेश्चन है, नगरीय निकाय के भी क्वेश्चन है, इसके अलावा आपका करेंट का भी क्वेश्चन है, सीजी हिस्ट्री के भी क्वेश्चन है। तो छत्तीसगढ़ से रिलेटेड ये मिक्स आपका लॉट है जो एमसीक्यू हम करने वाले हैं। आज से ये लॉट चालू हो रहा है, अब डेली हम इसका एमसीक्यू करेंगे। अब वो समय नहीं रह गया कि पर्टिकुलर एक एक सब्जेक्ट का उठाकर एमसीक्यू करें, इसलिए मिक्स एमसीक्यू कर रहे हैं ताकि आपकी जो सोचने की क्षमता है वो थोड़ा सा बढ़ सके और उसके अनुरूप आपकी तैयारी भी आप भाप सकेंगे कि अभी तक आपने लगभग सब चीज़ तो पढ़ ही लिए होंगे, रिवीजन चल रहा होगा आपका, तो इससे आप अपनी तैयारी को भाप पाएंगे कि आप कितना अभी किस स्तर तक तैयार हो चुके हैं। तो ये क्वेश्चन का लॉट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि इस तरीके का पैटर्न में आजकल पेपर में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसको अच्छे से सॉल्व कीजिएगा और अंत में बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। अगर आपको ये प्रयास अच्छा लग रहा होगा, क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, क्वेश्चन का लेवल अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, किंदरी बाजा के संबंध में कौन सा कथन सही है? जो किंदरी बाजा एक वाद्य यंत्र होता है, उस किंदरी बाजा के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला है, यह बस्तर की भतरा और परजा जनजाति द्वारा प्रयोग किए जाने वाला वाद्य यंत्र है। सेकंड है, इसे किनेरी भी कहा जाता है। और तीसरा है, यह अवनद वाद्य यंत्र की श्रेणी में आता है। तो अगर हम किंदरी बाजा के संबंध में कौन सा कथन सही है, आपके सामने चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या आप अपने मन में भी सोच सकते हैं कि क्या इसका आंसर होगा। चलिए मैं सॉल्व करता हूं। किंदरी बाजा जो है यह बस्तर की भतरा और परजा जनजाति के द्वारा प्रयोग किए जाने वाला, वाला वाद्य यंत्र है, बिल्कुल सही है। किंदरी बाजा को बस्तर की भतरा व परजा जनजाति के द्वारा ही बजाया जाता है। सेकंड, इसे किनेरी कहते हैं, तो किंदरी बाजा का ही दूसरा नाम किनेरी है, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है, यह अवनद वाद्य यंत्र की श्रेणी में आता है, तो अवनद वाद्य यंत्र की श्रेणी में ये नहीं आता। किंदरी बाजा एक प्रकार का सितार टाइप का होता है जिसमें तारे लगी होती हैं, और जिस, जिस भी वाद्य यंत्र में तार लगी होती है उस वाद्य यंत्र को हम तंतु वाद्य यंत्र या तत्वाद्य यंत्र बोलते हैं, याद रखिएगा। जिस भी वाद्य यंत्र में तारे लगी होती हैं उसको तंतु वाद्य यंत्र या तत्वाद्य यंत्र कहते हैं। तो किंदरी बाजा आपका अवनद वाद्य यंत्र नहीं है, बल्कि ये तत्वाद्य यंत्र या तंतु वाद्य यंत्र में आता है। तो आपका तीसरा पॉइंट गलत हो गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए, एक और दो, यानी ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। किंदरी बाजा जो है तत्वाद्य यंत्र है, ये याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, पुपुल साड़ पर्व के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी जो पुपुल साड़ पर्व है उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला है, यह पर्व भाद्र माह में मनाया जाता है। सेकंड है, इस साड़ में सेम और उड़द की जोगानी की जाती है। और थर्ड है, इस साड़ में आदिवासी समाज अपने परगने के अंतर्गत होने वाले उत्सवों के लिए जो गांव में चंदा एकत्रित हुआ होता है उसका हिसाब करते हैं। तो आपके सामने ऑप्शन भी दिख रहा होगा, पुपुल साड़ पर्व के बारे में कौन सा कथन सही है। तो देखिए, पुपुल साड़ जो होता है ये भाद्र महीने में नहीं मनाया जाता। पुपुल साड़ पर्व जो होता है ये पौष महीने में होता है। पुपुल साड़ पर्व पौष महीने में, और कई कई जगह अलग अलग जगह भी होता है, लेकिन जो मेन महीना होता है वो पौष महीना होता है। तो पुपुल साड़ पर्व जो है ये पौष महीने में मनाया जाता है, इसलिए आपका पहला पॉइंट गलत हो गया। दूसरा है, इस साड़ में सेम और उड़द की जोगानी की जाती। जोगानी का मतलब क्या होता है? जोगानी का मतलब ये होता है कि जब नई फसल आती है तो नई फसल को अपने देवताओं को अर्पित किया जाता है। तो जब देवताओं को जो अर्पित की जाती नई फसल और उसके बाद ही उसका प्रयोग प्रारंभ किया जाता है, तो इसी प्रथा को जोगानी बोलते हैं। यानी नई फसल जब आदिवासियों की आती है तो वो पहले अपने इष्ट देवता को समर्पित करते हैं और उसके बाद उस फसल का प्रयोग प्रारंभ करते हैं। इस प्रथा को ही जोगानी बोलते हैं। तो इस पर्व में सेम और उड़द की जोगानी की जाती है, यानी सेम और उड़द की फसल आई रहती है और सेम और उड़द की फसल को अपने इष्ट देवता को समर्पित करते हैं। बिल्कुल सही है सेकंड पॉइंट। तीसरा लिखा है, इस साड़ में आदिवासी समाज अपने परगने के अंतर्गत होने वाले उत्सवों के लिए जो गांव में चंदा एकत्रित हुआ होता है उसका हिसाब करते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। पुपुल साड़ पर्व के अवसर पर जो आपके जितने भी आदिवासी रहते हैं मुड़िया समाज के, वो क्या करते हैं, उनके पास जितना भी चंदा इकट्ठा हुआ रहता है विभिन्न पर्व के लिए, उत्सव के लिए, मेले के लिए, उस चंदे का हिसाब करते हैं और अगर कुछ विवाद होता है तो उस विवाद को सुलझाते हैं, यानी कोई हिसाब में हेरफेर हुआ होगा तो उस, उस विवाद को सुलझाने का काम करते हैं। क्योंकि इसी पर्व के बाद ही आदिवासियों के समाज में जो मेला मड़ई ये सब की प्रक्रिया पूरी प्रारंभ होती है, उसका माहौल तैयार होता है। तो तीसरा पॉइंट भी बिल्कुल सही है। तो इस, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी, दो और तीन सही है। पुपुल साड़ पर्व याद रखिएगा पौष महीने में मेन रूप से मनाते हैं, तो पहला पॉइंट इसलिए गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, गोंडी बोली के शब्द पेन जोड़िंग का अर्थ क्या होता है? यानी गोंडी बोली का एक शब्द है पेन जोड़िंग। पेन जोड़िंग का मतलब क्या होता है? देव स्थल, देव निमंत्रण, देवोत्सव या पितृदेव। तो याद रखिएगा जो गोंडी बोली का शब्द होता है पेन जोड़िंग, उसका मतलब होता है देवताओं को आमंत्रण के लिए निमंत्रण देना, यानी देवताओं का निमंत्रण। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, देव निमंत्रण। तो गोंडी बोली में पेन जोड़िंग का मतलब होता है देवताओं को निमंत्रण देना। बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 49।
या इसके हिसाब से मेरा जो क्रम है, निम्न में से कौन सी जनजाति प्रत्येक बारह वर्ष में जनी शिकार उत्सव मनाती है? यानी कौन सी जनजाति जनी शिकार नामक उत्सव मनाती है? तो याद रखेंगे जो जनी शिकार नामक उत्सव होता है ये, ये आपके उरांव जनजाति के लोग मनाते हैं। उरांव जनजाति में जनी शिकार की प्रथा है, जो भी, जो भी उरांव जनजाति के लोग क्या करते हैं, हर बारह वर्ष में जनी शिकार उत्सव मनाते हैं। जनी शिकार उत्सव में जो महिलाएं रहती है वो पुरुष की वेशभूषा धारण करती है और शिकार में जाती है और शिकार करके लाती है। तो याद रखिएगा जनी शिकार जो उत्सव है ये उरांव जनजाति में जनी शिकार उत्सव प्रचलित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऐसा वाद्य यंत्र है जो कि भैंस के सींग से बनाया जाता है? ठीक है, एक बार आया था कोटरी के सींग से कौन सा बनाया जाता है, ये पेपर में आया वो क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऐसा वाद्य यंत्र है जो कि भैंस के सींग से बनाया जाता है? ऑप्शन आपको दिया है तुरही, गुदुम, डहकी या इकतारा। तो याद रखिएगा जो भैंस के सींग रहते हैं, भैंस के सींग में होल करके उसमें फूक मार के बजाए जाने वाला जो वाद्य यंत्र है उसे उसका नाम है तुरही। और याद रखिएगा तुरही को ही अकुम भी कहा जाता है, तुरही को ही अकुम भी कहा जाता है। तो तुरही हो या अकुम हो, ये भैंस के सींग से बना होता है और क्योंकि इसको मुंह से फूक मार के बजाया जाता है, इसी के लिए जो आपका तुरही या अकुम है ये आपका सुसिर वाद्य यंत्र है। याद रखिएगा ये आपका कौन सा वाद्य यंत्र है? सुसिर वाद्य यंत्र है, क्योंकि इसको फूक कर फूक मार के बजाया जाता है। तो इसका आंसर होगा भैंस के सींग से बनाया जाता है तुरही। एक ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है, तुरही को ही अकुम भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, फाल्गुन मड़ई के कार्यक्रम के संबंध में कौन सा कथन सही है? देखिए जितने भी क्वेश्चन है करंट में आपके कल्चर विभाग के जितने भी आ, आपके आ, पत्रिकाएं प्रकाशित की गई हैं उन सभी पत्रिकाओं से मैंने ये क्वेश्चन को लिया है। पहली मैं बता दे रहा हूं, जितने भी कल्चर विभाग की अभी पत्रिकाएं जारी हुई हैं उन्हीं पत्रिकाओं से क्वेश्चन लिया हूं, क्योंकि नई नई पत्रिकाओं से पेपर में क्वेश्चन बन जाते हैं, इसी के लिए ये क्वेश्चन आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, इसको स्किप मत कीजिएगा। चलिए, फाल्गुन मड़ई के निम्न कार्यक्रम को क्रम क्रम से जमाइए। जो फाल्गुन मड़ई के अलग अलग कार्यक्रम होते हैं उसको आपको क्रम से जमाना है। ढोड़ा माल, नाच मंडनी, कोटमी मार और चितल मार, इन कार्यक्रमों को उनके होने के क्रम से जमाना है और आपके सामने ये ऑप्शन दिया है। तो देखिए जो फाल्गुन मड़ई, सबसे पहले फाल्गुन मड़ई कौन से जगह में होता है? दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा की फाल्गुन मड़ई सबसे फेमस है, नारायणपुर की मड़ई भी फेमस है। दंतेवाड़ा की जो फाल्गुन मड़ई है, यानी महीना कौन सा हो गया? फाल्गुन महीना। तो दंतेवाड़ा की जो फाल्गुन मड़ई है वो नौ दिनों तक चलती है, आपको पता ही होगा। दंतेवाड़ा की फाल्गुन मड़ई नौ दिनों तक चलती है, कब से कब तक? तो आपके फाल्गुन महीने के फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी से, फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी से लेकर फाल्गुन महीने की जो शुक्ल महीने या फाल्गुन महीने की जो पूर्णिमा होती है उस दिन तक ये आपका फाल्गुन मड़ई चलता है। तो टोटल दिनों की संख्या है नौ दिन। नौ दिन तक आपका फाल्गुन मड़ई मनाया जाता है। तो नौ दिन में अलग अलग दिन अलग अलग रस्म होती है। तो आपको वही पूछ रहा है कि इन रस्मों को क्रम से जमाना है। तो सबसे पहले देखते हैं ढोड़ा माल। तो ढोड़ा माल आपका फाल्गुन मड़ई के पहले दिन ही हो जाता है, ढोड़ा माल बोलते हैं। नाच मंडनी, ये आपका फाल्गुन मणि का जो शुक्ल पक्ष का दसवां दिन रहता है उस दिन मनाया जाता है नाच मंडनी, नाच किया जाता है, वो सब होता है, पालकी भ्रमण होता है। इसके बाद आता है कोटमी मार, ये याद रखना ये दसवें दिन होता है, टेंथ दिन, यानी फाल्गुन महीने के शुक्ल पक्ष के दसवें दिन होता है। फाल्गुन महीने के शुक्ल पक्ष के ग्यारहवें दिन लम्हा मार होता है। लम्हा मार उस दिन पालकी निकाली जाती है और रात को लम्हा मार नृत्य किया जाता है आदिवासियों के द्वारा। फिर बारहवें दिन होता है आपका कोटमी मार। कोटमी मार क्या होता है, इस दिन जो आपका कोट, जो आपके कोटरी रहते हैं, कोटरी को मारने का मतलब उनके शिकार का एक नृत्य होता है, उसको प्रदर्शित किया जाता है कोटमी मार। फिर आपका तेरहवें दिन होता है चितल मार। तो इस तरीके से आपकी चीजें बटी हुई हैं। तो याद रखिएगा टोटल आपका अगर आप देखेंगे फाल्गुन मड़ई जो है इसके कार्यक्रम में ये लाइन से ही जमे हैं, तो एक दो तीन चार इसका करेक्ट आंसर होगा, ए इसका करेक्ट आंसर है। तो याद रखिएगा फाल्गुन मड़ई जो है वो नौ दिनों की होती है। फाल्गुन महीने के शुक्ल पक्ष की सप्तमी से स्टार्ट होकर फाल्गुन महीने के शुक्ल पक्ष की जो पूर्णिमा होती है वहां तक आपका फाल्गुन मड़ई चलता है और हर नौ दिन अलग अलग कार्यक्रम होता है। फाल्गुन मड़ई कहाँ की फेमस है? दंतेवाड़ा की फेमस है, याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, जो हमारा नंबरिंग है उस हिसाब से क्वेश्चन नंबर 52 है, लाल बंगला के संबंध में कौन सा कथन सही है? आपको पता है कि भुंजिया जनजाति के रसोई घर जो होता है उसको लाल बंगला बोलते हैं। तो लाल बंगला के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला लिखा है यह चिंदा भुंजिया जनजाति का रसोई घर होता है। सेकंड, लाल बंगला के अंदर अन्य स्थान का पका भोजन ले जाना वर्जित है। थर्ड, परिवार की पुत्री विवाह उपरांत लाल बंगला में प्रवेश नहीं कर सकती। तो देखिए जो भुंजिया जनजाति होती है, भुंजिया जनजाति की दो उपजाति है। भुंजिया जनजाति की दो उपजाति है, एक है चिंदा भुंजिया और एक होता है चौखुटिया भुंजिया। याद रखिएगा कि भुंजिया जनजाति की दो उपजाति है, एक है चिंदा भुंजिया और एक है चौखुटिया भुंजिया। तो याद रखिएगा जो लाल बंगला होता है वो चिंदा भुंजिया का नहीं होता, वो चौखुटिया भुंजिया का होता है। तो यहां पर लिखा है कि यह चिंदा भुंजिया जनजाति का रसोई घर होता है, बिल्कुल गलत है, चिंदा भुंजिया का नहीं, ये चौखुटिया भुंजिया का होता है। तो पहला पॉइंट गलत है। सेकंड लिखा है लाल बंगला के अंदर अन्य स्थान का पका भोजन ले जाना वर्जित है, बिल्कुल सही है। लाल बंगला के अंदर जो है यानी रसोई घर के अंदर कहीं और का पका हुआ भोजन आप नहीं ले जा सकते। तीसरा है परिवार की पुत्री विवाह उपरांत लाल बंगला में प्रवेश नहीं कर सकती, बिल्कुल सही है। यदि परिवार की पुत्री का विवाह हो गया है तो उस विवाह के पश्चात वो कभी भी अपने मायके आएगी तो लाल बंगला में प्रवेश नहीं कर सकती। तो तीसरा पॉइंट भी बिल्कुल सही है। तो दो और तीन सही है, यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी, दो और तीन सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है, नारायणपुर की मावली मड़ई का आयोजन किस महीने में किया जाता है? यानी नारायणपुर में जो मावली मड़ई का आयोजन होता है वो किस महीने में होता है? फाल्गुन महीने, माघ महीने, चैत्र महीने, अश्विन महीने। तो जो नारायण नारायणपुर की फाल्गुन, नारायणपुर की जो मावली मड़ई होती है उसका आयोजन माघ महीने में किया जाता है। याद रखिएगा, दंतेवाड़ा में होता है फाल्गुन महीने में। नारायणपुर की जो मावली मड़ई है इसका आयोजन होता है माघ महीने में और ये सबसे फेमस मड़ई छत्तीसगढ़ की मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, निम्न में से किसे आदिवासी पितृदेव मानते हो? पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्न में से आदिवासी किसे अपना पितृदेव मानते हैं? दुल्हादेव, डुमादेव, आनादेव या अंगादेव? तो याद रखिएगा आदिवासी जो होते हैं वो डुमादेव को अपना पितृदेव मानते हैं। तो बी इसका करेक्ट आंसर है, आदिवासी डुमादेव को अपना पितृदेव मानते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55, झोटिया नामक आभूषण कहां पहना जाता है? यानी झोटिया नाम का एक आभूषण होता है वो कहां पहना जाता है? सिर, कान, पैर या गला? तो जो झोटिया नामक आभूषण होता है वो पैरों में पहना जाता है। सी इसका करेक्ट आंसर है पैर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56, हनाल गड्ढा या गापा किसे कहते हैं? हनाल गड्ढा या हनाल गट्टा भी बोलते हैं और गापा किसे कहते हैं? तो ये मृतक स्तंभ को कहते हैं। तो याद रखिएगा अनाल गट्टा या गापा जो है माड़िया जनजाति के जो मृतक स्तंभ होते हैं, मुड़िया जनजाति में जो मृतक स्तंभ होते हैं उनको हनाल गट्टा या गापा कहा जाता है। तो गापा भी नाम याद रखिएगा, गापा का मतलब भी मृतक स्तंभ होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो सीजी हिस्ट्री का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 57 है। ये है डोंडी लोहारा में हुआ किसान आंदोलन 1937 से उनचालीस के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी जो डोंडी लोहारा में किसान आंदोलन हुआ था उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला, यह आंदोलन दीवान मनाराम पांडे के विरुद्ध किसानों द्वारा चरी व निस्तारी का अधिकार वापस प्राप्त करने हेतु किया गया। सेकंड है, इस आंदोलन का नेतृत्व सरयू प्रसाद अग्रवाल ने किया। तीसरा है, 28 अक्टूबर 1937 को डोंडी लोहारा जमींदारी के समस्त किसानों ने एकत्रित होकर माली थोरी बाजार में आम सभा की। फोर्थ पॉइंट है, 5 मई उन्नीस सौ उनचालीस को कुसुम कसा नामक गांव में विराट जनसभा हुई और इस सभा में 3 दिनों तक चरी और निस्तारी की लकड़ी काटने का कार्यक्रम बनाया गया। तो डोंडी लोहारा किसान आंदोलन के संबंध में कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो देखिए आपका जो डोंडी लोहारा किसान आंदोलन है ये वहां के दीवान मनाराम पांडे के विरुद्ध ही हुआ था, क्योंकि मनाराम पांडे ने जो किसानों को चरी और निस्तारी का अधिकार मिला था उसको छीन लिया था। चरी यानी वहां पे पशुओं को जो चराने की परमिशन होती थी वो मना कर दी थी, यानी पशुओं को अगर आप चराएंगे तो उसके लिए टैक्स देना पड़ेगा। दूसरा निस्तारी यानी वो अपने यूज के लिए जंगल से लकड़ी भी काट कर नहीं ला सकते थे। तो अपने चरी और निस्तारी के अधिकार को वापस पाने के लिए मनाराम पांडे के विरुद्ध आपका डोंडी लोहारा किसान आंदोलन हुआ था, ये बिल्कुल सही पॉइंट है। सेकंड, इस आंदोलन का नेतृत्व सरयू प्रसाद अग्रवाल ने किया था, तो मेन लीडर सरयू प्रसाद अग्रवाल ही थे, बिल्कुल सही है। इसके अलावा नरसिंह प्रसाद अग्रवाल भी थे, वाजिद अली भी थे और भी थे, लेकिन जो मेन नाम है वो सरयू प्रसाद अग्रवाल ही थे, क्योंकि इन्होंने ही हड़ताल की शुरुआत की थी। तो दूसरा पॉइंट भी बिल्कुल सही है।
तीसरा है 28 अक्टूबर 1937 को डोंडी लोहारा जमींदारी के समस्त किसानों ने एकत्रित होकर मालीथोरी बाजार में आम सभा की थी, तो ये वाला पॉइंट गलत है। ये 28 अक्टूबर को नहीं हुआ था, ये 28 अगस्त को हुआ था। 28 अगस्त 1937, 28 अगस्त 1937 को डोंडी लोहारा जमींदारी के समस्त किसानों ने एकत्रित होकर मालीथोरी बाजार में आम सभा की थी, तो तीसरा पॉइंट गलत है। चौथा पॉइंट है, 5 मई उन्नीस सौ उनचालीस को कुसुम कसा नामक गांव में विराट जनसभा हुई और इस सभा में तीन दिनों तक चरी और निस्तारी की लकड़ी काटने का कार्यक्रम बनाया गया। ये बिल्कुल सही है। 5 मई उन्नीस सौ उनचालीस को कुसुम कसा गांव में ये मीटिंग हुई थी और यहां पर चरी और निस्तारी का तीन दिन तक चरी निस्तारी व लकड़ी काटने का कार्यक्रम बनाया गया, बिल्कुल सही है। तो अगर देखेंगे तो एक, दो और चार, चार पॉइंट सही है, यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी, एक, दो और चार, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। तीसरा पॉइंट गलत है क्योंकि 28 अक्टूबर नहीं है, 28 अगस्त है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपका सीजी हिस्ट्री से ही है। अगला क्वेश्चन है, छुई खदान रियासत में हुए किसान आंदोलन के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी छुई खदान रियासत में जो किसान आंदोलन हुआ था उसके संबंध में कौन सा कथन सही है जो उन्नीस सौ अड़तीस सैंतीस के आसपास हुआ था। पहला पॉइंट है, 19 फरवरी 1938 को रायपुर में कांग्रेस अधिवेशन के दौरान गोवर्धन राय वर्मा रामनारायण मिश्र हरसुल से मिले। सेकंड पॉइंट है, 9 दिसंबर 1938 को छुई खदान स्टेट कांग्रेस का पहला अधिवेशन नर्मदा ग्राम में रामनारायण मिश्र हरसुल की अध्यक्षता में संपन्न हुआ। और तीसरा, इस अधिवेशन में बेगारी प्रथा बंद करने से संबंधित प्रस्ताव पारित किए गए। तो देखिए, जो छुई खदान में आपको पता उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस में छुई खदान में स्टेट कांग्रेस की स्थापना हुई थी, कांग्रेस का कार्यालय खुला था। जो छुई खदान रियासत की जनता थी वो राजा और दीवान के शोषण से लगातार परेशान हो रहे थे, इसलिए छुई खदान रियासत के एक प्रमुख व्यक्ति थे जिनका नाम था गोवर्धन राय वर्मा। वो कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लेने के लिए रायपुर जाते हैं और रायपुर में जाकर वो रामनारायण मिश्र हरसुल को आमंत्रण देते हैं कि वो छुई खदान में आकर इस किसान आंदोलन का नेतृत्व करे। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है। सेकंड पॉइंट ये है कि उन्नीस, नौ दिसंबर 1938 को छुई खदान स्टेट कांग्रेस का पहला अधिवेशन नर्मदा ग्राम में रामनारायण मिश्र हरसुल की अध्यक्षता में संपन्न हुआ, बिल्कुल सही है। नर्मदा ग्राम छुई खदान से महज तेरह किलोमीटर की दूरी में है, वहीं पर छुई खदान रियासत में आपका नर्मदा ग्राम में पहला अधिवेशन हुआ, क्योंकि मैंने आपको बताया उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस में ही छुई खदान में स्टेट कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो स्टेट कांग्रेस का ये पहला सम्मेलन था जो रामनारायण मिश्र हरसुल की अध्यक्षता में ही संपन्न हुआ, क्योंकि उनको ये आमंत्रित करने गए थे गोवर्धन राय वर्मा, तो रामनारायण मिश्र हरसुल यहाँ पर आए थे और यहीं इसकी अध्यक्षता किए थे, बिल्कुल सही है सेकंड पॉइंट। तीसरा, इस अधिवेशन में बेगारी प्रथा बंद करने से संबंधित प्रस्ताव पारित हुआ था, बिल्कुल सही है, क्योंकि राजा और जो दीवान थे छुई खदान के, वो यहाँ के किसानों से काम करवा ले रहे थे, लेकिन उसके बदले उनको कोई पगार नहीं दे रहे थे, जिसके विरोध में यह आंदोलन हुआ था। तो यहाँ पर बेगारी प्रथा के विरुद्ध प्रस्ताव पारित किया गया था, यह भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी, एक दो तीन, यहाँ पर तीनों ही पॉइंट बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 59।
क्वेश्चन नंबर 59 है, गांधी जी के द्वितीय छत्तीसगढ़ प्रवास नवंबर 1933 के समय धमतरी नगर पालिका के अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने गांधी जी को अभिनंदन पत्र दिया था? यानी जब गांधी जी द्वितीय छत्तीसगढ़ प्रवास में कब आए थे, वो आपके मेन रूप से जिनको पिछड़ा कहा जा रहा था, जिनको आप हरिजन कहा जा रहा था, तो हरिजन उद्धार के उद्देश्य से पूना प्रस्ताव जब गांधी जी और भीमराव अंबेडकर जी के मध्य हुआ था, तो उसके बाद गांधी जी जो रहे हरिजन उद्धार के लिए पूरे भारत की यात्रा किए थे। तो उसी के एवज में गांधी जी दूसरे बार छत्तीसगढ़ आए थे 22 से 28 नवंबर 1933 के दौरान। तो गांधी जी जब छत्तीसगढ़ प्रवास में आए तो जब वो धमतरी गए तो धमतरी में गांधी जी को किसने अभिनंदन पत्र दिया था, जिसको गांधी जी ने वापस नीलामी करवा दी थी और नीलामी से जो पैसा है तो उसको भी अपने हरिजन कोष में जमा किया था। तो नगर पालिका के अध्यक्ष उस समय कौन थे? छोटेलाल श्रीवास्तव, नत्थूजी जगताप, नारायण राव मेघावले या श्यामलाल सोम। तो याद रखिएगा जब गांधी जी द्वितीय छत्तीसगढ़ प्रवास में आए थे तो उनको जो अभिनंदन पत्र देने वाले नगर पालिका के अध्यक्ष थे वो थे नत्थूजी जगताप, यानी 20 का क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है नत्थूजी जगताप। चलिए अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान रायपुर में राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना कब की गई? यानी असहयोग आंदोलन के दौरान जो रायपुर में राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना हुई थी, ताकि क्योंकि असहयोग आंदोलन का एक कार्यक्रम था राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना करना, क्योंकि अपने भारतीयों के केस हम विदेशी जजों के पास लेकर क्यों जाए, तो न्यायालय का बहिष्कार करने के लिए यहाँ पर राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना की गई थी। तो कौन सी तारीख को? 4 फरवरी 1921, 4 मार्च 1921, 4 अप्रैल 1921 या 4 मई 1921। तो राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना हुई थी 4 मार्च 1921 को। जसकरण डागा जो थे इसके प्रमुख थे। जसकरण डागा के नेतृत्व में राष्ट्रीय पंचायत की स्थापना रायपुर में हुई थी। 20 का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 61 है, रवा प्रथा का संबंध निम्न में से किससे है? रवा प्रथा का संबंध निम्न में से किससे है? सतनाम पंथ, कबीर पंथ, रामनामी संप्रदाय या रामानंदी संप्रदाय। तो रवा प्रथा का संबंध किससे है? तो देखिए रवा प्रथा या रावा प्रथा इसको बोलते हैं, जो कि सतनाम पंथ से संबंधित ये प्रथा है। सतनाम पंथ में क्या होता है, जब घर में कोई भी मेहमान आता है तो जो मेजबानी करते रहते हैं, यानी जिनके घर में मेहमान आता है, मेहमान जब अपना भोजन खत्म कर लेता है तो उस भोजन को खत्म करने के बाद भोजन का कुछ हिस्सा जो है वो छोड़ता है और उसी को जो मेजबान रहते हैं उसके हाथों में उस भोजन को डालता है प्रसाद स्वरूप, तो इसी को रवा प्रथा बोलते हैं। तो सतनामी पंथ में आपका रवा प्रथा है, तो 61 का आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, गुरु घासीदास जी के द्वारा सर्वप्रथम जैतखाम की स्थापना कहां की गई थी? गुरु घासीदास जी के द्वारा सर्वप्रथम जैतखाम की स्थापना कहां की गई थी? भंडारपुरी, गिरौदपुरी, रतनपुरी या तेलासीपुरी। तो याद रखिएगा गुरु घासीदास जी के द्वारा सबसे पहला जैतखाम की स्थापना रतनपुर में की गई थी, दुल्हरा तालाब के पास। याद रखिएगा रतनपुर के दुल्हरा तालाब, रतनपुर के दुल्हरा तालाब के साम के पास जो है आपके गुरु घासीदास जी के द्वारा सबसे पहला जैतखाम स्थापित किया गया था। तो इसका आंसर होगा आपका रतनपुर, ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश प्रशासन के दौरान हुए प्रशासनिक फेरबदल को उनके कालक्रमानुसार जमाइए। यानी जो ब्रिटिश काल आया तो ब्रिटिश काल में जो जो चीजें बनी उसको कम क्रम से जमाना है। मध्य प्रांत का गठन, तहसीलों का पुनर्गठन, छत्तीसगढ़ में पंजाब पुलिस मैनुअल लागू होना, छत्तीसगढ़ को संभाग का दर्जा मिलना। तो देखिए मध्य प्रांत का गठन हुआ था 1861 में, 2 नवंबर 1861 को। तहसीलों का पुनर्गठन हुआ है अठारह में जाकर। छत्तीसगढ़ में पंजाब पुलिस मैनुअल का लागू होना अठारह के आसपास, छत्तीसगढ़ को संभाग का दर्जा मिलना 1862 के आसपास। तो अगर मैं इसको क्रम से जमाऊं तो दो सबसे पहले आएगा, दो के बाद आएगा तीन, फिर आएगा एक, फिर आएगा चार। तो दो तीन एक चार कहाँ है? दो तीन एक चार आपको ऑप्शन डी में दिख रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी दो तीन एक चार। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 है, व्यक्तिगत सत्याग्रह के विषय में कौन सा कथन सत्य है? यानी जो छत्तीसगढ़ में व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ तो उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? तो आपको पता है जब आपका द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, द्वितीय विश्व युद्ध में जब अंग्रेजों ने भारत भारत के कोई भी दल को बिना बताए भारत को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल कर लेते हैं तो उसके विरोध में आपका व्यक्तिगत सत्याग्रह होता है। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह के संबंध में कौन सा कथन सही है? 2 अप्रैल 1941 को बिलासपुर से एक दल राजा राम साहू और रामेश्वर प्रसाद साहू के नेतृत्व में दिल्ली रवाना हुआ, जिन्हें ललितपुर में गिरफ्तार कर लिया गया। बिल्कुल सही बात है। बिलासपुर से एक दल गया था आपका दिल्ली में, जहां पर उनको ललितपुर में गिरफ्तार करके झांसी जेल में बंद किया गया था। वो राजा राम साहू और रामेश्वर प्रसाद साहू ही थे। आगे 11 नवंबर 1940 को अमर सिंह सहगल ने बिलासपुर में सार्वजनिक सभा को संबोधित किया, जिसके कारण उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। बिल्कुल सही है, अमर सिंह सहगल के द्वारा बिलासपुर में सार्वजनिक सभा को संबोधित किया गया, जिनके बाद उनको गिरफ्तार किया गया। बिल्कुल सही है। 27 नवंबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ करने के कारण रविशंकर शुक्ल को रायपुर स्थित माना में गिरफ्तार किया गया, क्योंकि पहले छत्तीसगढ़ के पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही रविशंकर शुक्ल ही थे। रविशंकर शुक्ल माना से व्यक्तिगत सत्याग्रह को प्रारंभ किए थे, जिसके कारण उनको गिरफ्तार किया गया था। बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी एक दो तीन, यहां पर तीनों ही कथन सही है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 65, निम्न कलचुरी कालीन स्थल को उनकी स्थिति के अनुसार उत्तर से दक्षिण जमाइए। यानी आपको यहां पर कलचुरी कालीन स्थल दिए गए हैं, इन कलचुरी कालीन स्थल को उनकी स्थिति के अनुसार उत्तर से दक्षिण यानी नॉर्थ से साउथ जमाना है। डांडोर, तलहारी, तुम्माण और काकरे। तो देखिए डांडोर का पुराना नाम क्या है? सरगुजा। सरगुजा का पुराना मतलब डांडोर किसका पुराना नाम है? सरगुजा का। तलहारी मंडल आपका बलौदा बाजार के आसपास का क्षेत्र तलहारी मंडल। तुम्माण आपका कोरबा के आसपास, काकरे यानी कांकेर का क्षेत्र, कांकेर का पुराना नाम काकरे है। तो उत्तर से दक्षिण जमाऊंगा तो सबसे पहले डांडोर आएगा सरगुजा, उसके बाद आएगा आपका तुम्माण जो कि कोरबा के आसपास, फिर आएगा तलहारी मंडल जो बलौदा बाजार के आसपास है, और आखिरी में आएगा काकरे। तो एक तीन दो चार यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है एक तीन दो चार। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 है।
नगर पंचायत के पार्षद को पद से हटाने के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी आपका जो नगरीय निकाय यानी नगर पंचायत होता है, नगर पंचायत में अगर किसी पार्षद को पद से हटाना है तो उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला, यदि पार्षद का पद में बना रहना लोकहित में ना हो तो राज्य सरकार कभी भी उसे पद से हटा सकती है। सेकंड, यदि यह पाया जाता है कि वह उस आरक्षित वर्ग का नहीं है जिसके लिए सीट आरक्षित रखी गई थी तो कलेक्टर उसे पद से हटाएगा। तीसरा, अगर पंचायत के पार्षदों के दो तिहाई निर्वाचित पार्षद लिखित मांग करेंगे कि वह अशोभनीय आचरण के कारण पार्षद बने रहने के योग्य नहीं है तो उसे पद से हटा दिया जाएगा। तो देखिए, इनको पद से हटाने के संबंध में कौन सा कथन सही है, ऑप्शन आपके सामने दिया गया है। चलिए सॉल्व करते हैं। यदि पार्षद का पद में बना रहना लोकहित में नहीं है तो राज्य सरकार कभी भी उसे पद से हटा सकती है, पॉइंट गलत है। राज्य सरकार नहीं हटाती, कलेक्टर हटाता है, इसलिए पहला पॉइंट गलत है। कलेक्टर उन्हें कभी भी पद से हटा सकता है, पहला पॉइंट जो है वो गलत है, राज्य सरकार की जगह कलेक्टर आएगा। दूसरा, यदि यह पाया जाता है कि वह उस आरक्षित वर्ग का नहीं है जिसके लिए सीट आरक्षित रखी गई तो कलेक्टर उसे पद से हटाएगा, बिल्कुल सही है। अगर कोई व्यक्ति चुनाव लड़के जीत गया, अपना फर्जी सर्टिफिकेट बनवा के, जाति प्रमाण पत्र बना के उसको जीत गया है और उसके बाद में पता चलता है कि वो आरक्षित वर्ग का नहीं है जिसके लिए सीट आरक्षित है तो उसको कलेक्टर पद से हटा देगा, तो दूसरा सही है। तीसरा, अगर नगर पंचायत के जो दो तिहाई निर्वाचित पार्षद है वो मांग करते हैं कि अशोभनीय आचरण के कारण उसको पद से हटाना है तो कलेक्टर उसे भी पद से हटा सकता है। तो दो और तीन सही है, पहला गलत है, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी, दो और तीन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, नगर पंचायत की वार्ड समिति के विषय में सही कथन की पहचान कीजिए। यानी जो नगर पंचायत में वार्ड समिति होती है उसके विषय में कौन सा कथन सही है? पहला है, एक वार्ड समिति के अंतर्गत आने वाले सभी वार्ड के पार्षद इसके सदस्य होते हैं। सेकंड, इसमें नगरीय प्रशासन में अनुभवी व्यक्ति की भी नियुक्ति की जा सकती है। थर्ड, वार्ड समिति में शामिल सभी लोगों को मत देने का अधिकार होता है। तो वार्ड समिति के आप, आपको ऑप्शन दिख रहा है, आप अपने हिसाब से आंसर इसको बनाइएगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एक वार्ड समिति के अंतर्गत आने वाले सभी वार्ड के पार्षद उसमें शामिल होते हैं, बिल्कुल सही है। जब वार्ड समिति बनती है तो उसके वार्ड आसपास के वार्ड होते हैं, तो वार्ड समिति के अंतर्गत जितने वार्ड आते हैं उनके जो भी पार्षद होंगे वो डायरेक्ट वार्ड समिति के पदेन सदस्य बन जाते हैं, तो ये आपका बिल्कुल सही है। इसमें नगरीय प्रशासन में अनुभवी व्यक्ति की भी नियुक्ति की जा सकती है, बिल्कुल। हर वार्ड समिति में दो अनुभवी व्यक्ति जो प्रशासन का अनुभव रखते हैं उनकी नियुक्ति कौन करेगा? नगर पंचायत का अध्यक्ष करेगा, तो की जा सकती है, यानी सेकंड पॉइंट भी बिल्कुल सही है। तीसरा, वार्ड समिति में शामिल सभी लोगों को मत देने का अधिकार होता है, यह बिल्कुल गलत है। वार्ड समिति में जो पार्षद शामिल हो रहे हैं केवल उनको वोट देने का अधिकार होगा, जो अनुभवी यानी प्रशासन का अनुभव रखने वाला व्यक्ति शामिल हो रहा है उसको वोट देने का अधिकार नहीं होता। तो तीसरा गलत है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, एक और दो सही है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 है यहाँ पर, नगर पंचायत के उपाध्यक्ष के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव के संबंध में क्या सत्य है? यानी नगर पंचायत के पार्षद के विरुद्ध यदि अविश्वास का प्रस्ताव लाया जा रहा है तो इसके संबंध में कौन सा कथन सही है? कुल निर्वाचित पार्षदों के एक तिहाई पार्षद लिखित मांग करेंगे। सेकंड, अविश्वास प्रस्ताव के समय किया गया मतदान गुप्त मतदान होता है। तीसरा, इसमें मतदान करने का अधिकार पंचायत के सभी सदस्यों का होता है। तो नगर पंचायत के उपाध्यक्ष के विरुद्ध यदि अविश्वास प्रस्ताव लाना है तो कुल निर्वाचित पार्षदों के एक तिहाई पार्षद लिखित मांग करेंगे अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए। गलत है, एक तिहाई नहीं, एक बटे छह पार्षद। जो नगर पंचायत के एक बटे छह निर्वाचित पार्षद है वो मांग करेंगे उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने का, इसलिए पहला पॉइंट गलत है। सेकंड, अविश्वास प्रस्ताव के समय किया गया मतदान गुप्त मतदान होता है, बिल्कुल सही है। वोटिंग के समय किसी भी व्यक्ति को अपना वोट किसी और को नहीं दिखाना होता, वो अपना वोट किसी को बिना बताए वोट डाल सकते हैं, किसी को दिखाना नहीं होता है वो, तो दूसरा सही है। तीसरा, इसमें मतदान करने का अधिकार पंचायत के सभी सदस्यों को होता है, यह भी गलत है। इसमें मतदान करने का अधिकार केवल जो निर्वाचित सदस्य होते हैं उनको होता है, ना कि जो आपके पदेन सदस्य होंगे उनका होता है, उनका नहीं होता, केवल निर्वाचित सदस्यों को होता है। तो तीसरा गलत है, तो एक और तीन गलत है, दो सही है। तो क्वेश्चन पूछे कौन सा सही है, तो डी सही है, केवल दो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 69 है। अनुसूचित क्षेत्र में निम्न में से किस क्षेत्र के लिए पृथक एक ग्राम सभा का गठन किया जा सकता है? यानी अनुसूचित क्षेत्र में जो ग्राम सभा बनती है उसका गठन किन क्षेत्रों के लिए किया जाता है? ग्राम या ग्रामों के समूह के लिए, मोहल्ला या पारा हेतु या आवासों के समूह हेतु। तो याद रखना है, अनुसूचित क्षेत्र में जो ग्राम सभा का गठन होता है वो गाँव या गाँव के समूह के लिए भी हो सकता है, मोहल्ले या पारे के लिए भी हो सकता है और आवासों के समूह के लिए भी आपकी अपनी अलग ग्राम सभा हो सकती है, क्योंकि अनुसूचित क्षेत्र में अलग-अलग जनजाति के लोग रहते हैं, तो हर जनजाति को अपने क्षेत्र, मोहल्ले या पारे के अनुसार भी आ, आपका ग्राम सभा बनाने का अधिकार होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी, एक दो तीन, ग्राम या ग्राम के समूह के लिए, मोहल्ले के लिए, आवासों के समूह के लिए भी अलग ग्राम सभा हो सकते हैं अनुसूचित क्षेत्र में। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्राम सभा के सम्मेलन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यानी जो ग्राम सभा का सम्मेलन होता है उसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पहला, ग्राम सभा के सम्मेलन में लाए गए समस्त विषय पर निर्णय ग्राम सभा के कुल सदस्यों के बहुमत से किया जाएगा। सेकंड है, ग्राम सभा के सम्मेलन में लाए गए समस्त विषय पर निर्णय ग्राम सभा के उपस्थित और मत देने वालों के बहुमत से किया जाएगा। तीसरा है, मतों की समानता की दशा में निर्णय लौट निकाल कर किया जाएगा। और चौथा है, मतों की समानता की दशा में अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति को निर्णायक वोट देने का अधिकार होगा। तो देखिए, ग्राम सभा की मीटिंग में जितने लोग उपस्थित हुए हैं और जितने लोगों ने वोट का प्रयोग किया उनके बहुमत से ग्राम सभा का निर्णय होता है। तो बी आपका सेकंड पॉइंट सही है, पहला पॉइंट गलत है। पहला पॉइंट क्या लिखा है? कुल सदस्यों का बहुमत। कुल सदस्यों का बहुमत नहीं लगता, उपस्थित और मत देने वालों का बहुमत लगता है, इसलिए सेकंड पॉइंट सही है, पहला गलत है।
तीसरा, अगर मान लेते हैं वोटिंग में वोट बराबर हो जा रहे हैं तो निर्णय कैसे लिया जाएगा किसी विषय पर? तो निर्णय कौन लेगा? जो अध्यक्षता करता रहेगा व्यक्ति, वो निर्णायक वोट डालकर उसमें निर्णय लेगा। तो चौथा पॉइंट सही है, तीसरा पॉइंट गलत है। तो दो और चार सही है, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। याद रखिएगा, ग्राम सभा में यदि मतों की समानता होती है तो जो अध्यक्षता करता रहता है व्यक्ति, वो निर्णायक वोट देकर निर्णय लेता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 71। निम्न पर विचार करके, निम्न निम्न पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। यानी आपको विचार करके यह बताना है कि निम्न में से कौन सा चीजें सही है। कथन लिखा हुआ है, स्थानीय निकायों को वित्तीय सहायता प्रदान करने हेतु उपायों पर विचार करने के संबंध में संघीय वित्त आयोग की कोई भी भूमिका नहीं है। कारण है, संविधान के तिहत्तरवें चौहत्तरवें संशोधन के बावजूद स्थानीय स्वशासन संविधान के सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य का विषय बना हुआ है। तो अगर आपको यहाँ पर देखना है, अब आपको ये बताना है कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण है। कथन और कारण दोनों सही है परंतु कारण कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं है। कथन सही है परंतु कारण गलत है, कथन गलत है परंतु कारण सही है। तो अगर हम देखेंगे तो आपको पता ही होगा जो केंद्र का वित्त आयोग होता है वो भी पंचायतों के लिए आपका जो वित्त की व्यवस्था करवाने के लिए सिफारिश करता है। यानी केंद्र सरकार जो राज्यों को फंड देती है पंचायतों के लिए, उसमें केंद्र का वित्त आयोग भी तो सलाह देता है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, संघीय वित्त आयोग की कोई भूमिका नहीं होती, यानी आपका कथन तो बिल्कुल गलत है। संघीय वित्त आयोग की भूमिका होती है जो पंचायत को उनकी परफॉर्मेंस के आधार पर, नगरीय निकायों को उनकी परफॉर्मेंस के आधार पर केंद्र का वित्त आयोग संघ सरकार यानी केंद्र सरकार को सलाह देता है और केंद्र सरकार राज्य सरकार को पैसा देती है और उस पैसे को वो पंचायतों को दिया जाता है। आगे देखते हैं, संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के बावजूद स्थानीय स्वशासन संविधान के सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य का विषय बना हुआ है। तो बिल्कुल सही है, जो स्थानीय स्वशासन है वो राज्य सूची का विषय है। भले ही आपने तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन लाया, लेकिन जो आपका विषय है स्थानीय स्वशासन वो कहाँ का विषय? स्थानीय स्वशासन आपकी राज्य सूची का विषय है। तो यहाँ पर कारण आपका सही है। तो यहाँ आंसर क्या होगा? कथन गलत है परंतु कारण सही है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, श्री रामलला दर्शन योजना के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी जो रामलला दर्शन योजना लाई गई है, रामलला दर्शन योजना के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला, इस योजना के तहत हर साल बीस हजार दर्शनार्थियों को श्री रामलला दर्शन हेतु यात्रा ले जाया जाएगा। प्रथम चरण में 50 वर्ष से ऊपर आयु वर्ग के दर्शनार्थियों को यह सुविधा उपलब्ध होगी। तीसरा, इसके लिए प्रत्येक जिले में कलेक्टर की अध्यक्षता में श्री रामलला दर्शन समिति बनाई जाएगी। तो अगर हम देखेंगे रामलला दर्शन योजना के अंतर्गत 20,000 दर्शनार्थियों को प्रत्येक वर्ष ले जाया जाएगा, बिल्कुल सही है। प्रथम चरण में 50 वर्ष के ऊपर आयु वर्ग के दर्शनार्थियों को यह सुविधा होगी, यह पॉइंट गलत है। 50 वर्ष नहीं 55 वर्ष।
पचपन वर्ष के ऊपर के जितने भी श्रद्धालु होंगे उनको रामलला दर्शन योजना का प्रथम चरण में लाभ मिलेगा, इसलिए दूसरा पॉइंट गलत है। तीसरा, इसके लिए प्रत्येक जिले में कलेक्टर की अध्यक्षता में श्री रामलला दर्शन समिति बनाई जाएगी, बिल्कुल सही है। जो कलेक्टर की अध्यक्षता में रामलला दर्शन समिति बनेगी वही हितग्राहियों का चयन करेगी और वही आपका जो है मेन इस योजना का आ, मतलब एक प्रमुख आधार है। तो याद रखिएगा सेकंड पॉइंट गलत है, एक तीन सही है, यानी बीस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा एक और तीन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 73 है, केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा आयोजित स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी याद रखिएगा जो केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय वो अभी छत्तीसगढ़ को स्वच्छता के लिए अवार्ड दिया है, तो उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? छत्तीसगढ़ को महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बाद देश का तीसरा सबसे साफ सुथरा राज्य का दर्जा मिला है। यह पुरस्कार मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और नगरीय प्रशासन मंत्री अरुण साव के द्वारा ग्रहण किया गया है। तीसरा, राज्य के पांच नगरीय निकायों को भी इस समारोह में पुरस्कृत किया गया है। तो देखिए छत्तीसगढ़ को तीसरा सबसे स्वच्छ राज्य का दर्जा मिला है, पहले नंबर पे महाराष्ट्र, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा छत्तीसगढ़। पहला पॉइंट सही है। इस पुरस्कार को ग्रहण करने के लिए विष्णुदेव साय यानी मुख्यमंत्री और अरुण साव जो नगरीय प्रशासन मंत्री वो गए थे, ये भी सही है। राज्य के पांच नगरीय निकायों को स्वच्छता का पुरस्कार मिला है, ये भी सही है। तो इसमें आपका तीनों ही कथन सही है, डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से ऐसा कौन है जो कि छत्तीसगढ़ विधानसभा का अध्यक्ष और प्रोटेम स्पीकर दोनों पद में कार्य कर चुका है? यानी जो नीचे ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से ऐसा कौन है जो विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं और विधानसभा के लिए प्रोटेम स्पीकर भी रह चुके हैं? राजेंद्र प्रसाद शुक्ल, धर्मलाल कौशिक, गौरीशंकर अग्रवाल या राम सत्यनारायण शर्मा। तो आंसर क्या होगा इसका? राजेंद्र प्रसाद शुक्ल। राजेंद्र प्रसाद शुक्ल जो छत्तीसगढ़ की पहली विधानसभा थी उसके अध्यक्ष थे और जो छत्तीसगढ़ की दूसरी विधानसभा बनी उसमें प्रोटेम स्पीकर भी राजेंद्र प्रसाद शुक्ल ही थे। यानी पहली विधानसभा के अध्यक्ष बने थे और द्वितीय विधानसभा में ये प्रोटेम स्पीकर थे। तो ये इसका करेक्ट आंसर है, याद रखिएगा। अगला है लास्ट क्वेश्चन है आज का, वर्तमान में राज्य की कितनी लोकसभा सीटें रिक्त हैं? क्योंकि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव होने के पश्चात आपके कई हमारे सांसद थे जिन्होंने विधानसभा चुनाव भी लड़ा था और वो विधानसभा चुनाव जीत गए और उसके बाद वो विधायक बन गए, तो उनकी जो लोकसभा की सीट है वो रिक्त हो गई। तो कौन, कितनी ऐसे विधायक है जो सांसद बने और उनकी लोकसभा की सीट रिक्त हो गई है? तो आपको इसका आंसर है ऑप्शन सी तीन। कौन से तीन? सबसे पहले आपके रेणुका सिंह, जिसकी विधानसभा सीट कौन सी है? भरतपुर का, भरतपुर सोनहत वाली सीट। तो याद रखिएगा रेणुका सिंह सांसद थी, अब वो विधायक बन गई है। भरतपुर सोनहत सीट जो है वहां से विधानसभा चुनाव जीती है। दूसरी है गोमती साय। गोमती साय भी पहले सांसद थी, अब वो विधायक बन गई है और गोमती साय जो पत्थलगांव का क्षेत्र है वहां से विधायक है। इसके अलावा अरुण साव, अरुण साव भी पहले सांसद थे, अब विधायक बन गए हैं और अरुण साव जो है वो आपके अब वर्तमान में लोरमी के क्षेत्र से विधायक बने हैं। तो ये तीन सीट जो थी वो रिक्त हो गई लोकसभा की, यानी हमारे यहाँ लोकसभा की ग्यारह सीट थी जिसमें से तीन सीट रिक्त हो गई है, तो वर्तमान में हमारे लोकसभा सांसद है आठ।
ग्यारह में तीन सीट रिक्त हो गई है। समझ आ गया? तो याद रखिएगा इसका आंसर है ऑप्शन सी। कौन सी तीन सीट रिक्त हुई है? फिर से मैं बता दे रहा हूं, रेणुका सिंह सांसद थी, वो विधायक बन गई है। गोमती साय सांसद थी, विधायक बन गई है। इसके अलावा अरुण साव भी सांसद थे, अब वो विधायक बन गए। और वो उनका क्षेत्र, विधानसभा क्षेत्र भी याद रखिएगा, गोमती साय का है पत्थलगांव, रेणुका सिंह का है आपका जो आपका भरतपुर सोनहट वाला क्षेत्र, और अरुण साव का है लोरमी की विधानसभा सीट। तो ये तीन वहां से जीत के अभी विधायक बने। क्लियर है? तो ये आपके टोटल क्वेश्चन हो गए, लगभग तीस क्वेश्चन के आसपास हमने आज किया होगा। उम्मीद कर रहा हूं कि क्वेश्चन का पैटर्न आपको अच्छा लगा होगा, कुछ नए क्वेश्चन देखने के लिए मिले होंगे, आपको रिवीजन में भी ये मदद करेगा। तो ये तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मैं ऐसी वीडियो अभी मैं कंटिन्यू आपके लिए लाने वाला हूं। कल को छोड़ के परसों से आपके 50-50 60-60 क्वेश्चन का मिक्स लॉट होगा छत्तीसगढ़ से रिलेटेड, और उसके क्वेश्चन करने वाले, और जल्द ही हम उसमें ही आपके इंडिया जीएस भी अब मैं मिलाने वाला हूं। तो इंडियन जीएस, सीजीजीएस मिलाकर अब आपके लिए एक लॉट आने वाला है प्रश्नों का। जितने दिन बचे हैं हर दिन आपके यहाँ पर 50-60 क्वेश्चन का एक एक लॉट आएगा, जो आपके आने वाले पीएससी के पेपर के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो सकता है। आप खुद देखे होंगे करंट के क्वेश्चन भी मिक्स है, सभी पार्ट के क्वेश्चन मिक्स है। तो ये पार्ट अगर आपको अच्छा लगा होगा और आप ऐसे ही और वीडियो चाह रहे हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। फिलहाल के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जय भारत, जय छत्तीसगढ़।